गोड़बनी फ्रेंड्स मैं सद्डा में आपका स्वागत है मैं फयाधरत भी आपका स्वागत करता हूँ आपके फेरिट चैनल मैं सद्डा में दोस्तो इस चैनल अज हम बाते करेंगे हर्याना पुलिस के जो परसों एक्जाम है आपका संडे को या नेक्स संडे फीमिल का ए हैं तो उसमें मस्ट नर्ष यापत कावे की कैसे कैसे आपकी ऐसी की जाओ करेंगे ऊसके बारे में मैंने आप से पिछ्छी वीडियो बाते की ती इस वीडियों भी कुछ और बाते करूंगा यह दो बीडियो आपके लिए बहुत ज़ादा चार क्वाडरेंट हैं, कितने हैं? देर आर फोर क्वाडरेंट तो बच्चे, ये कहलाता है हमारा 0 डिगरी, ये कहलाएगा 90 डिगरी, ये कहलाएगा 180 डिगरी, और ये कहलाएगा 270 डिगरी और बच्चे, ये कहलाएगा कितना? 360 डिगरी 0, 90, 180, 270 और चाहे टैन हो, कॉट हो, कॉसिक हो या सैख हो, सब के सब कैसे होते पॉजिटिव कैसे होते पॉजिटिव और इस बाले में साइन साइन का उल्टा कॉसिक पॉजिटिव, बाकी सारा नेगेटिव इस बाले में सर टैन टैन का उल्टा कॉट positive, बाकी सारा negative, और sir इस वाले में cause और cause का लटा क्या, sect positive बाकी सारा negative अब आप जाँगे, sir, यह ऐसा क्यों होता है कि यहाँ पे sign और sign का लटा cause से ही positive होता है यहाँ 10 positive क्यों नहीं होता क्या reason है, यही दोरा positive होते है तो सर देखे अभी मैं आपको trigonometry नहीं पढ़ा रहा हूँ क्यों? trigonometry जब मैं आपको एकदम एडवांस लेविल की पढ़ाऊंगा जब आपको मैं CGL के लिए पढ़ाऊंगा तो trigonometry के अलग से वीडियो बनाऊंगा बहां मैं आपको एक एक बात open करूँगा यह कैसे आया कैसे नहीं आया सारी बाते मैं आपको बताऊंगा लेकिन सर यहां पे अभी थोड़ा सा problem है कि परसों आपका exam है आपको basic basic बाते बताना है हर्याना पुलिस में अगर trigonometry आती है तो बहुत basic सी बाते आएंगी इसलिए मैं आपको अभी मान लिए थोड़ देर कि ऐसा होता है केलियर है बना upcoming videos में जो मैं आपको proper trigonometry टॉपिक पढ़ाऊंगा वहाँ पे सारी बाते मैं आपको केलियर कर दूँगा yes or not बचे यह कहलाता है पहला quadrant यह कहलाता है second quadrant यह कहलाता है third quadrant और यह कहलाता है fourth quadrant फर्स्ट वाले में सबके सब positive second वाले में sign और cause पॉजिटिव बागी सारा negative थर्ड वाले में 10 और cause पॉजिटिव बागी सारा negative 10 वाले में cause और sec पॉजिटिव बागी सारा negative any problem? no problem अब सर्फ होता क्या है? कुछ बाते बड़ी important बड़ी important बाते हैं सर एक काम और करेंगे हम लोग कुछ बाते हम लोग और सीखेंगे सर देखिए सबसे important बाते सर देखिए यह 90 degree है और यह 270 degree है तो यह change होगा क्या होगा? change क्या होगा? change सर ये 0 है और ये 180 है और ये 360 है तो ये क्या होगा तो आप बताएंगे no change होगा क्या होगा सर no change अब देखिए आगे अब change क्या होगा तो sign change होगा क्या में cause में और cause change होगा क्या में sign में sir 10 change होगा क्या में caught में और caught change होगा क्या में 10 में आगे देखो causec change होगा क्या में sec में और sec change होगा क्या में causec में Any problem? नहीं, पहली बात तो यह है, जब भी कभी angle 90 से उपर के आएंगे, या 90 से कम भी आएंगे, अगर आपको उनको change करना होगा, तो उन angle को हम 90, 180, 270, 360 में break करेंगे उन angle को, और break करने के बाद, देखेंगे, कि अगर 90 और 270 है, तो change 0, 180, 360 है तो no change, sign, cause में change होगा, 10, caught में change यहां तक बाते clear होगए आपको, सर यहां तक बाते clear होगए तो मैं आगे चलता हूँ, याद रहेगा, पहला quadrant में सब के सब positive, दूसरे बाले में sign और इसका उल्टा positive, तीसरे बाले में 10 इसका उल्टा positive, और चौते बाले में cause और उसका उल्टा positive, yes और not, यहां तक आपको बाते मेरी clear हो गए होगी, सर इसके बारे में सर मैं आपसे एक बाते और करूँ, इसके बारे मैं सर कुछ बाते और करूँगा, कैसे कैसे question आपके बनेंगे, चतुर्त अंश, पहला quadrant देखना है, किसमें आएगा, इसमें आएगा, इसमें आएगा, इसमें आएगा, या इसमें आएगा, इससे हमें क्या पता लगेगा, sign पता लगेगा, positive हो आएगा, या negative आएगा, बात नमबर 3, 3 में आपको sign आपने देख लेंगे, positive आएगा, या negative आएगा, sign देखने के बाद, फिर देखेंगे, हम change होगा, या no change होगा, यस, और चौथा का हम हमारा क्या है, हम उसकी value put कर देंगे, और हमारा answer आजाएगा, बाते के लिएर हैं, कोई दिकत है, उमीद करता हूँ आपको य एक question आगया आपका सर, sign 135 की value क्या होगी, क्या question आगया, sign 135 की value क्या होगी, तो सर आपको पहला काम इसको break करना है, क्या करना है, break, या तो 90 में, या 180 में, या 270 में, या 360 में, तो सर हम इसको break कर सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, 90 प्लस क्या लिख सकते हैं सर, 45, 90 प्लस 45, सर हमन देखा, सबसे पहली चीज़, आपको चेक करना है quadrant कौन सा है sir 135, किस quadrant में है तो आप बताएंगे second में है, किसमें है 92 180, किसमें है second में है, sir बहाँ sign कैसा होता है, तो आपको पता है sign, sign का ultracausic positive, बाकी सारा negative, तो पहली बात second quadrant में है, sign कैसा आएगा, पिलास आएगा तो पिलास साइन लिखो न लिखो, कोई फर्ग नहीं पड़ेगा, फिर देखनें सा 90 आगया, 90 चेंज होगा no change, तो आप बताएंगे change होगा, क्या होगा, change 90 sign का में चेंज होगा तो आप बताएंगे cause में आगे 45 आगया, और cause 45 की value कितनी आगे बन भाई root 2 आप cancer आगया समझ में आया, या नहीं आया any problem, no आईए, अब इसी question को हम कैसे बनाएंगे, sign 135 बगरे, बच्चे आप कहते हैं हम तो 90 में नहीं तोड़ेंगे, हम तो 180 में तोड़ेंगे, तो 180 minus 45 बगरेंगे 135 किसमें आएगा तो आप बताएंगे, second quadrant में second quadrant में आएगा, sign कैसा positive, तो plus sign अब बच्चे 180 है तो no change, तो sign 45 की value कितनी आगई, बन भाई root 2 आप cancer आगया समझ में आगया, any problem no problem, बच्चे मान लिजे, एक example और मान लिजे question आगया, 10 330 की value क्या होगी, इसको भी थोड़ लिजे, या तो आप 270 पिलस 60 रिखिए या 360 मान लिजे तो sir मान लिजे इसको हमने किया 360 मान लिखा 30, 360 मान लिखा 30, any problem no problem, sir 360 मान लिखा 30, 330 sir किसमें आएगा, fourth quadrant में, किसमें आएगा sir, fourth में सब के सब positive सब के सब, sorry fourth quadrant, sorry, sorry, mistake fourth quadrant पे cause और cause का उल्टा सेक, positive बागी सारा negative any problem, 10 है तो sir क्या आएगा, minus 9 आएगा any problem, 360 है, no change तो बच्चे 10 30 आ गया और 10 30 की value बन बाई 3, तो minus का बन बाई थे इसकी value आएगी या नहीं आएगी any problem, no तो single single भी आ सकते हैं, plus में भी आ सकते हैं, minus में भी आ सकते हैं, कुछ भी आ जाएगा आप उनको chain कर लेंगे, आपका अंसर आ जाएगा any problem, no आगे करते हैं, next step फी तरब बच्छे कोशन है हमारा sin 48 upon cos 42 10 48 minus cot 42 ये दो कोशन है सर एक बाद बताईए आप मुझे मैं आपको अभी भी बताया था कि sin और cos में अगर angle का sum कितना आ जाए 90, value कैसी होंगी बराबर value कैसी होंगी बराबर जब जितना ये है, उतना ये है same number से divide करेंगे तो answer कितना आएगा एक, ये दो shortcut में थड़ा गया अब आप कहेंगे, नई सर हम तो थोड़ा सा इसका basic जानना चाहते हैं तो basic जान लीजिए तो सर क्या करेंगे किसी एक को change करो या तो उपर वाले को या तो नीचे वाले को बाते के लिए रहें तो सर आप देखेंगे इसको change करेंगे तो हमने इसको लिखा cos 90- क्या लिखेंगे? 48 बाते के लिए रहें तो सर देखें उपर वाला आगया sin 48 cos 90- first वाले में आएगा सब के सब positive 90 है तो change हो जाएगा cos काई में चेंज होगा? sign में sign 49 बटे sign 49 बालू क्या आगई? बन या तो आप इसे नकालो yes or no आपको बताया sign और cos में angle का सम 90 तो value बराबर 10 और cot में angle का सम 90 तो value बराबर cos और cosic और sec में angle का सम 90 तो value बराबर अब देखो 10 और cot में angle का सम कितना? 90 आ रहा है तो उनकी value कैसी होगी? बराबर होगी जब value बराबर होगी तो same में से same number minus आएगा आंथर क्या हैगा? 0 समझ में आया? अन्य प्रबलम बच्ची देखो अगर आपसे पूछ ले इसका मतलबी sign 17 की जो value होगी बही किसकी value होगी? cause 73 की value होगी क्यों? angle का सम कैसा आ रहा है? 90 आ रहा है yes और no आप direct चेंज करना चीदों को सीख जाएंगे बाते के लिए रहें? कोई doubt? नहीं बच्चे question है हमारा sign 130 बटा sign 50 इसकी value क्या होगी? इसकी value क्या होगी? तो देखो हम क्या करेंगे? sign 130 को हम ले सकते हैं 180 minus 50 clear है? अप उन में क्या लखेंगे? sign 50 बच्चे second वाले में आएगा sign कैसा होगा? positive क्या होगा? positive 180 है क्या होगा? no change तो इसका मतलब उपर क्या आ गया? sign 50 और नीचे भी क्या आ गया? sign 50 sign से sign cancel क्या है जगा? value बन या शोटपर याद रखना कि अगर उपर नीचे भी sign हो angle का sum 90 बन 80 आ जाए कितना आ जाए? 180 चाहे sign हो चाहे cause हो अगर angle का sum 20 80 आ जाए उनकी value आपस में कैसी होगी? बराबर होँगी कैसी होगी? बराबर याद रखना sign हो या cause हो same sign sign हो cause cause हो angle का sum 20 80 आ जाए तो value कैसी होगी? बराबर होगी बाते के लिए रहें ये शर्क्रण याद रहेगा एक बात याद रखना sign की भी sign की maximum value 1 होती है और cause की maximum value भी 1 होती है बाते के लिए रहें एक question आपसे और पूछ सकता exam में मैं आपको बता दू sign के साथ pi आते ही pi आजाए 2 pi आजाए 3 pi आजाए 4 pi आजाए या डेन डेश इसकी value हमेशा क्या होगी? 0 sign के साथ pi आते ही value क्या होगी? 0 और बेटा अगर pi की value कितनी होती है आपको पता होगा कितनी होती है 1 इटी डेरी cos के साथ pi आजाए 3 pi आजाए 5 pi आजाए मतला odd आजाए कैसा आजाए? odd आजाए तो इसकी value क्या होगी? minus 1 और बच्चे sign के साथ pi आजाए 2 pi आजाए और ये 4 pi आजाए 6 pi आजाए डेर डेर ये चलता रहे इसकी value क्या होगी? plus 1 कई बार छोटे exam में direct पूछ लेता है क्या पूल लेता है? direct कि cos 8 pi की value क्या होगी? 8 pi की value अकर even है तो plus 1 odd है तो minus 1 और sign के साथ pi आते ही shoot कर दीजी answer 0 आएगा आपका बाते के लिए रहे हैं? बच्चे हर्याना पुलिस में जहां तक मुझे idea है कि इसके बाहर technometric की question नहीं जाएंगे यह मैंने काफी label करा दिया आप लोग को इसके बाहर तो पूछ जाने के possibility बिलकुल भी नहीं है फिर भी जैसे मुझे question है sine 755 degree की value क्या होगी? जब बिटा 360 से उपर आ जाएगा तो इसको हम 360 में break कर लेंगे क्या कर लेंगे? 360 में break तो हमने देखा 360 से हम इसको divide करेंगे तो आपने देखा 360 की 2 से multiply किया 720 कितना बच रहा है? 45 तो आप देखेंगे sine 2 into 360 पिलस क्या बच गया? 45 एनी प्रब्लम? नो आपने देखा sine 360 पिलस शीटा है क्लियर है? किसमें आएगा? फर्स्ट बाले में सब पर सब positive positive 360 है no change तो बिटा आ जाएगा sine 45 और sine 45 को बेलू कितनी आगे? बन भाई रूट टो एनी प्रब्लम? नो प्रब्लम बाते क्लियर हैं? आप ऐसे कुश्चन को बना पाएंगे देखी सर्थ हर्याना पुलिस में इससे ज़्यादा ट्रिगनोमेटरी नहीं पूछेगा बाकी ट्रिगनोमेटरी में आपको CGL के लिए आपको मिंग वीडियोस में मैं आपको कराऊंगा फूरी ये केबल ये ट्रिगनोमेटरी का पार्ट में समझना ये बेसिक बेसिक पार्ट मैंने ए भी CGL ट्रिगनोमेटरी आपको बताई है जिसके हर्यानपुरिस में आने की उम्मीद है मैं एक बार फिर बता रहा हूँ परसों आपका एक्जाइम है मेरी नंबर सिस्टम की आट नो जो भी वीडियो पड़ी है उन सबको अच्छे से देख लीजी पिलस में सिंपिलिफिकेशन की जो वीडियो पड़ी है उन वीडियो उसको देख लीजी आप लोग थोड़ा सा सेट्स के बारे में देख लेना और इन कोश्चनों को देखने के बाद में ज्यादा कोश्चन मुझे नंबर सिस्टम की आने की उम्मीद है एक आप कोश्चन के लिमेटरी से भी आ सकता है और बाकी अपने जो पढ़ लग हायर्थमेटिक बगारा बो भी सारा पढ़के जाना अच्छे से रिवाइस करो मुझे उम्मीद है आप लोग बहुत बेतर करेंगे बेस्ट अब लग लियर इस्टिडेंट्स मुझे उम्मीद है आप लोग आगे सफलता की बुलंदियाश होएंगे आप लोग और मैं KBS का जो कल एक्जाइम है और आने वाला हर्याना प्लिस का एक्जाइम है उन सब के लिए आपको बहुत-बहुत मुआरग बात देता हूँ बहुत-बहुत मुआरग बात आपको आप अपकोमिंग एक्जाइम में आप अपना पेरेंट्स का अपने टीचर्स का नाम रोशन करें थैंक यू मैं सब्ड़ा के साथ बने रहने के लिए और अगर आपने अभी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आपको सब्सक्राइब कीजिए अपने सारे दोस्तों को शेर कीजिए कि इस वीडियो इस मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट थैंक यू सो मच गूड़नाइट